तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं elvish yadav के बारे में। तो elvish yadav के Arrest case से रिलेटेड कुछ बहुत ही सीरियस रिपोर्ट्स एंड अपडेट्स आए हैं। जहां गाइस बहुत सारा नया इन्फॉर्मेशन आया, तो ध्यान से एकदम एंड तक देखना। First of all Times of India की तरफ से एक बहुत बड़ा रिपोर्ट आया जहां पर क्लेम किया कि according to some police sources Elvish Yadav खाली दिल्ली एनसीआर में नहीं, गोवा एंड पंजाब के पार्टीज में भी स्नेक वेनम सप्लाई कराते थे। Now as I said ये खाली रिपोर्ट है, कुछ ऑफिशियल नहीं है, but according to their sources बताया गया कि पुलिस फिर से elvish yadav के कस्टडी के लिए अप्लाई करेंगे फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन, ताकि उनके ऊपर एक चार्ज शीट फाइल किया जा सके। उनके हिसाब से पुलिस के पास कुछ ऐसे प्रूफ्स है जहां पर elvish yadav के ऑडियो मैसेजेस एंड चैट्स के थ्रू पार्टी डिटेल्स को शेयर किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि उन्होंने अप्रोक्सीमेटली उनसे 150 ऑफिशियल क्वेश्चंस का लिस्ट प्रिपेयर किया था एंड एडिशनल 75 और क्वेरीज भी थे जो कि उनसे पूछा गया था। वो लोग तो क्लेम कर रहे हैं कि elvish yadav का लिंक है इस केस में, ये तो रिपोर्ट्स था, बट एसीपी ऑफ नोएडा की तरफ से एक स्टेटमेंट आया था कि संडे को जब elvish yadav का इंटरोगेशन चल रहा था तब वो बार-बार अपने इन्वॉल्वमेंट को डिनाई कर रहे थे, बोल रहे थे कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूं। बट जब हम लोग अपने तरफ से उनके सामने एविडेंस रखे थे तब उनके तरफ से सेटिस्फैक्ट्री आंसर्स नहीं आ रहा था, इसलिए हम लोगों ने उनको अरेस्ट किया। बट आप लोगों को तो याद ही होगा रिसेंटली elvish yadav मैक्सटन को मारे थे, उसके बाद मैक्सटन एफआईआर भी फाइल कर दिए थे उनके against in an assault case. तो अपेरेंटली बोला जा रहा है कि गुरुग्राम पुलिस elvish yadav को बुलाएंगे प्रोडक्शन वारंट में। According to this report Gurugram police एक पिटीशन फाइल करेंगे गाजियाबाद कोर्ट में ताकि उनका ये प्रोसेस फैसिलिटेट हो पाए। एंड जब elvish yadav को बुलाया जाएगा प्रोडक्शन वारंट में, he will be arrested and उनका इंटरोगेशन किया जाएगा regarding this case. And not only him, उस रात जो लोग भी उनके साथ इन्वॉल्व थे, जो उनके साथ गए थे उधर, उनका भी इंफॉर्मेशन निकाला जाएगा। सेक्टर 53 के एडिशनल एसएचओ की तरफ से स्टेटमेंट आया था कि उन्होंने मार्च 18 को elvish को एक नोटिस इशू कर दिया था, बट ऑफ कोर्स उस टाइम elvish कस्टडी में थे तो उनके तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आया, बट उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स की तरफ से भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। अब elvish से रिलेटेड खाली यही बैड न्यूज नहीं आया, एक और बैड न्यूज आया कि जिस कोर्ट के तरफ से उनको जुडिशियल कस्टडी में डाला गया था, सूरजपुर कोर्ट, वहां के लॉयर्स एक स्ट्राइक में गए हुए हैं एंड इसीलिए उनका बेल एप्लीकेशन भी नहीं थ्रू हो पा रहा है। मतलब कि elvish को अब फोर्थ डे भी जेल के अंदर रहना होगा। एंड not only elvish, उनके फ्रेंड से रिलेटेड भी एक बहुत ही बड़ा न्यूज आया। बेसिकली उन्हीं के केस में पुलिस ने दो और अक्यूज्ड को अरेस्ट कर लिया है, जिनका नाम है ईश्वर एंड विनय। विनय को शायद आप लोग जानते होंगे, ये elvish के व्लॉग्स वगैरह में काफी दिखते हैं, उनके इंस्टाग्राम में भी अप्रोक्स 140 के फॉलोअर्स हैं। एंड या जब उनको पुलिस अरेस्ट करके ले जा रहे थे तब रिपोर्टर्स उनसे सवाल पूछ रहे थे, आप भी रेव पार्टी करते थे? तो उन्होंने स्ट्रेट अवे जवाब दिया, कोई रेव पार्टी नहीं करते, आज तक जिंदगी में कोई नशा नहीं किया। एंड दूसरी तरफ जो ईश्वर पर्सन थे उनको भी जब अरेस्ट करके ले जाया जा रहा था तो रिपोर्टर ने जब उनसे पूछा आपका elvish से संपर्क है, तो वो जवाब दिए कोई संपर्क नहीं, कभी जिंदगी में दर्शन भी नहीं किए elvish ने, मैंने कभी देखा ही नहीं है elvish को। तो वो लोग तो स्ट्रेट अवे क्लेम कर रहे हैं कि वो इस केस में इन्वॉल्व नहीं है। बट पुलिस का क्या कहना है, एडिशनल डीसीपी की तरफ से एक स्टेटमेंट आया, उन्होंने कहा कि ईश्वर राहुल सपेरा से कांटेक्ट में था और इसका एक बैंक्वेट हॉल है जहां पर वो सांप बुलाता था और सांपों का जहर बनाता था। दूसरे तरफ विनय ईश्वर का खास दोस्त है, ये दोनों सांपों का आदान प्रदान और विष का आदान प्रदान करने में मदद करता था।
बट यस, हो सकता है कि हम लोग को elvish की तरफ से जल्द ही कुछ गुड न्यूज सुनने को मिल सकता है। लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Astrotalk नाम की एक कंपनी के बारे में। तो रिसेंटली इनको मिला था 160 करोड़ की फंडिंग एंड फंडिंग मिलते ही आप बिलीव नहीं करोगे भाई कि इन्होंने क्या किया। भाई साहब इन्होंने ऐप ही फ्री कर दी, मतलब आप किसी भी astrologer से फ्री में बात कर सकते हो। अब इनिशियली मेरे को तो ये गलत लग रहा था, बट मैंने Astrotalk के बारे में सुना था एक एड के थ्रू, तो मैंने सोचा चलो डाउनलोड करके इसको चेक किया जाए। अब डाउनलोड करते ही मेरे को अपना पहला चैट फ्री में मिल गया। तो मेरा astrologer पल्लवी जी से बात स्टार्ट हुआ एंड मेरे कुछ बोलने से पहले ही उन्होंने मेरा date of birth and time मांग लिया एंड स्ट्रेट अवे वो मुझसे सीधे पूछ ली कि क्या आप सोशल मीडिया वाले इंडस्ट्री में काम करते हो और अभी हाल ही में कुछ टाइम पहले आपका हेल्थ भी खराब हुआ था क्या? भाई मेरे को तो समझ ही नहीं आया यार कि उनको ये सब चीज कैसे पता चला, मैं तो अपना फोटो भी नहीं भेजा था यार उनको। बस फिर क्या भाई, बिना टाइम वेस्ट के मैंने उनसे अपने 2024 के बारे में पूछ लिया, मेरा हेल्थ, मेरे घर वाले and of course personal life भी रहता है, तो मैंने सब चीज से रिलेटेड उनसे क्वेश्चन पूछ लिया एंड भाई वो एक एक बात जो बता रही थी that was absolutely true. अब देखो यार, सबके लाइफ में कुछ ना कुछ डाउट्स या फिर इश्यूज रहते ही हैं, चाहे अगर आप कोई रिलेशनशिप में हो तो ये समझना होता है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए है या नहीं, सिंगल हो तो भाई रिलेशनशिप में कब आओगे, किसके साथ आओगे, करियर में कब सेटल होगे, जॉब इंक्रीमेंट कब होगी, बहुत सारे डाउट्स रहते हैं यार। अच्छा चलो एक काम करता हूं, मैं Astrotalk ऐप का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, आप जाकर खुद चेकआउट कर लो एंड अपने सारे डाउट्स को क्लियर कर लो एंड जल्दी कर लो क्योंकि ये ऐप अभी फ्री हो गई है भाइयों। बट या coming back to Elvish Yadav, तो उनके लॉयर के तरफ से रिगार्डिंग this situation एक काफी बड़ा स्टेटमेंट आया। उन्होंने पुलिस के अगेंस्ट एक बड़ा एलिगेशन लगाया। वो बोले कि elvish yadav को इलीगली डिटेन किया गया है। उनके लॉयर बोले कि जब से ये केस रजिस्टर हुआ है नवंबर लास्ट ईयर से, elvish yadav को पांच बार क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया गया है एंड वो गए भी हैं, बट इस बार जब उनको बुलाया गया उनको इलीगली डिटेन कर लिया गया एंड फॉलोइंग that उनको अरेस्ट किया गया। That is very wrong, क्योंकि अपेरेंटली elvish को इन्फॉर्म भी नहीं किया गया था कि उनको क्यों अरेस्ट किया जा रहा है। इसके बाद वो बोले जिस पार्टी को लेकर सवाल उठाया जा रहा है elvish उस पार्टी में प्रेजेंट भी नहीं थे एंड ये चीज जो बताया जा रहा है कि स्नेक वेनम मिला था वो उनसे रिकवर नहीं किया गया था, which is common knowledge. And also as per the section 55 of the wild life protection act, खाली एक गवर्नमेंट ऑफिसर के पास ये अथॉरिटी होता है to take action of an offence under this act and file a complaint, जबकि इस केस में गवर्नमेंट ऑफिशियल ने एक एनजीओ ने फाइल किया है कंप्लेंट। बाकी जेलर दीपक शर्मा को तो आप लोग जानते होंगे, उन्होंने भी elvish yadav की सिचुएशन के ऊपर अपना रिएक्शन दिया एंड शायद से उनसे रिलेटेड गुड न्यूज आ सकता है क्योंकि वो अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में ये अपलोड किए गुड न्यूज सून एंड पीछे हम लोग देख सकते हैं जहां पर elvish yadav है उसका फोटो है। फिर आगे भी वो पोस्ट करके नीचे कैप्शन में लिखे आप सब लोग धैर्य रखें, परेशान ना हो, बहुत जल्द सब अच्छा होगा, अफवाहों पर ना जाए, at the rate Elvish Yadav with heart emoji. Pin comment में वो लिखे आप सब लोग सिस्टम पे भरोसा रखें, बहुत जल्दी गुड न्यूज देंगे आपको, हैशटैग elvish आर्मी। तो मे बी उनसे रिलेटेड कुछ अच्छा न्यूज हम लोग को सुनने को मिल सकता है, let's see. बाकी दूसरी तरफ क्या elvish yadav के फादर ने अपने ही बेटे को एक्सपोज कर दिया? वेल गाइस, अगर आप उनके व्लॉग्स या फिर इंस्टाग्राम को फॉलो करते होगे तो आप लोग देखते होंगे उनके पास सुपर कार्स वगैरह है, थोड़ा सा लग्जरी लाइफस्टाइल है। बट elvish के फादर क्लेम किए कि ये जो लग्जरी कार्स है वो उनका है ही नहीं। बेसिकली उनका एक इंटरव्यू चल रहा था तो सामने से रिपोर्टर उनसे पूछती है कि आपका बेटा का इतना लग्जरियस लाइफस्टाइल है, इतना ड्यूप्लेक्स है, अपार्टमेंट्स है, लग्जरियस कार्स है, आपको नहीं लगता है कि इसके पास इनअप्रोप्रिएट फंड्स वगैरह आ रहा है? तो वो बोलते हैं कि नहीं, गाड़ी तो लोन पे है। तो रिपोर्टर फिर से उनसे पूछती है लग्जरी की गाड़ी लोन पर है? तो वो रिप्लाई दिए हाँ जी, वो अपने वीडियो के लिए लेता है, हायर करता है यार दोस्तों से, दो तीन महीने के लिए रखता है, उसके बाद वो वापस कर देता है। बट यार जिस तरीके से कुछ मीडिया वाले उनके पेरेंट्स का इंटरव्यू ले रहे हैं, उनको जो बेमतलब बैश किया जा रहा है, इसको लेकर बहुत सारे यूट्यूबर्स खुश नहीं है, जैसे कि thugesh ने ट्वीट किया स्टूपिड रिपोर्टर। फिर kirti mehra बोली तमीज से news कवर करने आती तो 161 पर नहीं बैठे होते, सच बोलने की हिम्मत कब लाओगे, किसी के माँ बाप से ऐसे टाइम पर बकवास कर रहे हो, शीशे में खुद से नजर मिला पाओगे, लाख पढ़ाई कर लो, इस तरीके से टॉप हंड्रेड पर भी नहीं आ पाओगे, हैशटैग शेमलेस मीडिया, हिसाब यही पर होता है सबका। फिर बिग बॉस 17 के फाइनलिस्ट अभिषेक कुमार भी elvish के सपोर्ट में एक ट्वीट किए कि during this challenging time I support Elvish Yadav and remain confident in the judicial system to ensure justice prevails. Elvish के फैमिली को इस डिफिकल्ट टाइम में दिल से साथ देता हूं, आज उन्हें रोता देख मेरे भी आंसू निकल आए, जय श्री राम, सब अच्छा हो। फिर elvish की सिस्टर की तरफ से भी ये स्टोरी आया था, guys we need to stay super duper positive, our boy needs our prayers and blessings, please I request all our well wishers to stay positive. Then lakshay chaudhary लिखे don't show your money on social media, it will invite a lot of trouble. फिर आमिर सिद्दीकी elvish yadav का एक पुराना वीडियो शेयर किए जो वो आर्यन खान के ऊपर बनाए थे जब उनके अगेंस्ट ड्रग्स वाला केस हुआ था। आप खुद देख लीजिए उन्होंने क्या स्टोरी अपलोड किया।
भाई क्या मैं पर्सनली शाहरुख खान को हेट करता हूँ? नहीं यार भाई, बहुत बढ़िया एक्टर है, बहुत सीनियर एक्टर है, खूब रिस्पेक्ट करता हूँ। पता है मैं क्या चीज जिसको मतलब क्या चीज मेरे को नहीं पसंद, मेरे को नहीं पसंद उनके वो अंधे फैंस जो यार ट्विटर पे ट्रेंड करा रहे हैं कि भाई I stand with Aryan Khan. भाई तुम कितने पागल हो यार, कितने अंधे हो। एक लड़का ड्रग्स के साथ पकड़ा गया, उस पर चार्जशीट फाइल हुई, वो अरेस्ट हो गया, भाई सारी चीज हो गई। मतलब जो एक क्रिमिनल, मतलब के बाद भी भैया इनके फैंस, इनके फैंस बिल्कुल राजी नहीं है मानने को कि भैया आर्यन खान भैया ने कुछ गलत कर दिया। अब जैसे किसी ने ड्रग्स ले लिया, अब जैसे सपोज फॉर एग्जांपल भाई मेरा हाथ है, इसने ड्रग्स ले लिए, मैं गलत कराना है यार, गलत को गलत बोलना सीख लो ना, थोड़ी ना कि यार छोटा सा हाथ है यार ले लिया ले लिया, ऐसे नहीं होता भाई। भाई चीज बोलना चाहूंगा कि हमारी इंडियन ऑडियंस ने ना अपना माइंड इतना ज्यादा ब्रेन वॉश खुद ही कर लिया।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं CarryMinati के बारे में। तो CarryMinati टीवी पर आने वाले हैं ड्यूरिंग ipl. जहां गाइस कल उनके तरफ से इंस्टाग्राम में एक प्रोमो वीडियो आया था एंड वहां पर वो बताया कि वो टीवी पर आने वाले हैं ऑन स्टार स्पोर्ट्स। बेसिकली एक सेक्शन होगा चीकी सिंगल्स विद CarryMinati. तो twenty first March nine thirty P M को स्टार स्पोर्ट्स में हम लोग को ये देखने को मिलेंगे। बाकी not only him, uk07 Rider भी ipl के लिए कुछ शूट करने वाले हैं। उन्होंने अपने व्लॉग में क्या बताया आप खुद सुन लो।
हम लोग ipl 2024 कवर कर रहे हैं गाइस, एंड उसके लिए गाइस आज हम लोग जा रहे हैं Chennai. Let me just reveal it to you guys, हम लोग सुरेश रैना सर के साथ शूट कर रहे हैं ipl opening on 21। And इस पूरे प्रोजेक्ट के लिए हमारी जो लैम्बो थी वो लैम्बो हम लोगों ने शिप कराई।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं virat kohli के बारे में। तो virat kohli को ये चीज बहुत एम्बैरेसिंग लगता है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को तो पता ही होगा कि उनको टाइटल मिला हुआ है ऑफ किंग कोहली। तो सामने से जब उनको लोग बोलते हैं कि किंग कोहली आप कैसे हो, क्या कर रहे हो, ये चीज उनको थोड़ा एम्बैरेसिंग लगता है। एक इवेंट के दौरान यही हुआ था, तो उन्होंने बोल दिया guys please stop calling me king, it's embarrassing for me, बस मेरे को विराट बुलाओ वही काफी है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं एबी वायरल के बारे में। तो क्या यूट्यूबर एबी वायरल एक ह्यूज यूट्यूबर को एक्सपोज करने वाले हैं? वेल गाइस, एबी वायरल एक यूट्यूबर एंड रैपर है। रिसेंटली वो पोस्ट करके बताए कि अगर कोई बड़ा यूट्यूबर विद 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स मेरे पास आता है और कहता है अभी मेरे ऊपर एक रैप बना दे और बदले में इन रिटर्न मैं तेरे आने वाले तीन फ्यूचर रैप प्रोजेक्ट्स को डेढ़ लाख रुपीस ईच फंड करूंगा और फिर अपना रैप सॉन्ग फ्री में बनवा के गायब हो जाए। लेकिन यूट्यूब इंडस्ट्री में बहुत रिस्पेक्टेड हो तो मुझे क्या करनी चाहिए? तो 94% लोगों ने वोट किया कि एक्सपोज हिम। इसके बाद फ्यू डेज लेटर वो एक और पोस्ट किए जहां पर उन्होंने बताया ये जो यूट्यूबर है जो कि फ्री में उनसे रैप बनवा कर उनका पैसा नहीं दिए, उनके कम्युनिटी पोस्ट के बाद वो जापान चल गए कंटेंट क्रिएट करने। एंड बहुत सारे लोग जो उनको बोल रहे हैं कि एक्सपोज करो उसको, तो उन्होंने रियलाइज किया कि यार उनके इतने सब्सक्राइबर्स एंड फॉलोअर्स है, शायद से वो फेक है, क्योंकि वीडियोस में उतना व्यूज एंड रीच नहीं आता है सब्सक्राइबर्स के हिसाब से। तो अगर वो एक्सपोज भी कर देंगे तो वही और फेमस होगा। तो let's see वो उनको एक्सपोज करते हैं या नहीं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले रजत दलाल के बारे में। रजत दलाल अपने तरफ से एक बड़ा अनाउंसमेंट दिए। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम में पोस्ट करके बताया कि मैंने इस चीज के बारे में बहुत सालों से ड्रीम देखा था एंड फाइनली he thinks कि टाइम is right and वो और भी ज्यादा लोग को दे सकते हैं वापस। उन्होंने अनाउंस किया कि वो अपना एक एनजीओ सेटअप करने वाले हैं। इनिशियली ये एनजीओ खाली डॉग्स को हेल्प करेगा, बट लेटर वो अपने पूरे होम टाउन एंड बाहर भी जाकर लोगों का हेल्प करेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले सलमान खान के बारे में। तो सलमान खान इस एक्टर को एफ ऑफ क्यों बोल दिया भाई? बेसिकली लेजेंडरी एक्टर मिथुन चक्रवर्ती को तो आप लोग जानते होंगे। उनके बेटे एक इंटरव्यू के दौरान रिवील करके बताया कि जब वो राधे के सेट्स में गए थे एंड वो जाकर सलमान खान के पैर को छू लिए तो उनको बोले एफ ऑफ यार उठो एंड he hugged him, तुम मेरे जितने उम्र के हो तो ये सब मत करो यार। एंड आगे वो बोले दिशा पाटनी के सामने तुम ये सब करोगे तो सेट्स के बाहर भगा दूंगा। तो बहुत ही फनी रिस्पॉन्स निकला यार उनके तरफ से। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं 2024 के कुछ बड़े Amazon Prime shows के बारे में। जी हाँ गाइस, कल Amazon Prime India के तरफ से कुछ बड़ा अनाउंसमेंट आया कि कौन सा मूवीज एंड कौन सा शोज आने वाला है इस साल में। अब ऑफ कोर्स लिस्ट बहुत लंबा है, सब कुछ इंडिविजुअली तो नहीं बता सकता हूं मैं, तो चलिए कुछ मोस्ट हाइप्ड अप शोज के बारे में बात कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने अनाउंस कर दिया कि फाइनली मिर्जापुर सीजन थ्री रिलीज हो जाएगा, then पाताल लोक का सीजन टू भी आएगा एंड मेरा one of the favourites Panchayat का सीजन थ्री भी आ जाएगा भाई। बाकी अगर आपको पूरा लिस्ट जानना है तो वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जाकर देख लेना। टॉकिंग अबाउट Amazon Prime, तो रिसेंटली मैंने आप लोगों को बताया था कि MrBeast Amazon Prime के साथ एक बहुत ही बड़ा गेम शो लाने वाला है। ये सबसे बड़ा गेम शो होगा with the biggest prize money ever. तो MrBeast का रिसेंटली पॉडकास्ट आया with Colin and Samir and वहां पर वो इस प्रोजेक्ट के बारे में बात की है कि उन्होंने Amazon Prime platform को क्यों चूज किया एंड ये प्रोजेक्ट एक्चुअली में कितना बड़ा होने वाला है इसके बारे में भी वो बात की है, आप खुद सुन लो।
Let's just say Amazon will give us the most creative control. And by most, I mean all creative control, and they'll let me do whatever I want. And other platforms, you know, didn't. It's gonna be the largest game show in history with the most contestants any game show's ever had, with the largest cash prize in history, the biggest sets in history, the biggest everything in history. This is this show, we have it written now, is Mind blowing.
चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले मूसेवाला फैमिली के बारे में। तो क्या सिद्धू मूसेवाला के फादर के अगेंस्ट एक्शन लिया जाएगा? वेल गाइस, मैंने आप लोग को रिसेंटली बताया था कि सिद्धू मूसेवाला के फैमिली ने एक बेबी बॉय को वेलकम किया था। उनके fans and family were really happy to see him. But बताया जा रहा है कि जिस टेक्निक से ये बेबी बॉय आया that is IVF technique, and इसके रिगार्डिंग स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस है कि एक वुमेन का एज 21 टू 50 होना चाहिए एंड एक मैन का 21 टू 55, जो लोग ये आईवीएफ टेक्निक यूज करना चाहते हैं। बट अपेरेंटली सिद्धू मूसेवाला के पेरेंट्स का एज इससे ज्यादा है, इसीलिए आज उनके फादर की तरफ से इंस्टाग्राम में एक वीडियो आया था जहां पर वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट एलिगेशंस लगाए कि उनको बेमतलब हरास किया जा रहा है सिंस मॉर्निंग, एंड वो उनसे डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं ऑफ द बेबी कि ये चाइल्ड का लीगैलिटी को प्रूव करो। तो इसीलिए उन्होंने specially chief minister of Punjab से ये REQUEST किया कि प्लीज ये ट्रीटमेंट्स वगैरह खत्म हो जाने दो, मैं यहीं पर हूं, आपके पास जो भी सवाल है मैं सब कुछ जवाब दे दूंगा वहां आकर, मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह है, मैं सारे लीगल प्रोसीजर्स फॉलो करने के लिए तैयार हूं, बस ट्रीटमेंट्स वगैरह खत्म हो जाने दो। तो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all mister PC ने कंप्लीट कर चुके हैं 100 के subscribers, then the power house wines ने भी कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, देन वेब संकुल ऑफिशियल ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 million subscribers, then royal challengers Bangalore ने कंप्लीट कर चुके हैं 4 million subscribers, and finally Sujal Thakral ने कंप्लीट कर चुके हैं 18 million subscribers. So many many congratulations to all of them. तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का link डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ये ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.